सब्सक्राइब करें audio guruji चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सकें।
नमस्कार दोस्तों, audio guruji में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अमित। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि किसी भी स्पीकर की जो dust cap है उसे हम कैसे रिप्लेस कर सकते हैं और नई लगाना चाहें तो नई कैसे उसे लगा सकते हैं। एक्चुअल में दोस्तों होता क्या है कि बहुत सी बार जो हमारा स्पीकर होता है वो स्पीकर तो हमारा बिल्कुल ठीक होता है, पूरा परफेक्टली वो काम करता है, मगर उसकी dust cap जो सी होती है वो कई बार उतर जाती है या फिर फट जाती है या अंदर की तरफ दब जाती है, तो वो देखने में बुरी लगती है। तो इस कंडीशन में हमारा जो पूरा स्पीकर है बाकी तो सब वर्क कर रहा होता है, सिर्फ वो dust cap जो सी होती है दोस्तों, वो dust cap को dust cap की वजह से हम कह सकते हैं कि उसकी जो शो है, जो उसकी लुक होती है वो बिल्कुल ख़त्म से हो जाती है। तो आज के वीडियो में हम दोस्तों यही देखेंगे। अभी मेरे पास एक क्लाइंट है मेरे, आ, वो उनके साथ भी ये दिक्कत थी, उनकी जो dust cap है वो स्पीकर से उतर गई है। तो मॉनिटर speakers हैं उनके, तो वो आज मेरे पास लेकर आए थे, तो छोड़ गए हैं वो मेरे पास में। तो मैंने उनकी dust cap जो सी चेंज होनी थी, तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाकर डाल देता हूँ कि ईजी सा स्टेप होता है, कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा काम भी नहीं कोई होता इसमें, तो मैं आप लोगों के साथ भी इससे शेयर कर लेता हूँ दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे अभिनेदन है, अभिनेदन आपसे निवेदन है कि वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और घंटी वाले आइकन को भी दबा दीजिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अभी हम अब बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों पहले हम ये देख लेते हैं कि इसके लिए हमें क्या-क्या सामग्री चाहिए है, वो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले तो देखिए हमें एक चाहिए है कोई भी पतला पेचकस हो या लाइनर वगैरह है, एक हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है। दूसरा जो सा है वो हमें चाहिए मिट्टी का तेल यानी केरोसिन ऑयल। उसके बाद हमें चाहिए छोटा सा कुछ कपड़ा वगैरह हो, एक दो पीसीज हैं उसके, तो हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी। चाकू, चाकू की ज़रूरत पड़ सकती है हमें। और इसके अलावा हमें एक चाहिए दोस्तों टेप चाहिए है एक, इसका बहुत ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो इस वीडियो के हिसाब से। तो एक हमें ये टेप चाहिए, कोई भी टेप हो सकती है, ज़रूरी नहीं कि ये इस टाइप की हो, कोई भी हो, सेलो टेप हो, बिजली वाली टेप है या कुछ भी है, उससे भी आप काम चला सकते हो अपना। और एक हमें चाहिए dust cap, चाहे वो नई है अगर आप नहीं लगा रहे हैं, चाहे वो पुरानी जो सी उतर आई है वो है वही लगा रहे हैं, या फिर यही वाली जो dust cap है ये अंदर की तरफ दब गई थी तो इसे निकाल कर आपने पीछे से ऐसे धक्का मारकर इसको सीधा करा है तो इसे लगा रहे हैं, तो इसमें से कोई भी हमें एक dust cap चाहिए होगी। तो दोस्तों एल एस एस के मॉनिटर हैं जिसकी अभी हम dust cap को चेंज करेंगे। तो इस प्रोसेस को मैं फास्ट करके दिखाऊंगा, अगर आपने देखना हो स्लो में तो आप अपने ही सेटिंग में जाकर यूट्यूब की सेटिंग में उसे स्लो करके देख सकते हो दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अभी फिर हम अपने काम धंधे पे लग जाते हैं इसे चेंज करने के लिए। और एक चीज़ मैं और बता दूं आपको दोस्तों, ये जो प्रोसेस है बहुत आराम से करने वाला प्रोसेस है। इसे अगर आप कभी भी करते हैं तो कभी भी इसमें जल्दबाजी मत करना, नहीं तो आप अपनी चीज़ को डैमेज कर बैठेंगे। थोड़ा सा रिलैक्स होकर बिल्कुल ये काम करना है आपने धीरे धीरे करके, तो इसलिए ध्यान रखें इस चीज़ का। तो चलिए दोस्तों फिर हम अब इसे शुरू करते हैं।
तो यहाँ दोस्तों सबसे पहले हम इसे ना टेप से कन्वर्ट कर ढक देंगे, इसको पूरा कवर कर देंगे ताकि अंदर जो सी वो डस्ट ना जाए। सेकंड स्टेप देख रहे हैं आप जो सा, यहाँ पर देखिए केरोसिन ऑयल लेकर एक पेचकस की मदद से मैं जो इसकी चिपकन लगी हुई है जहाँ पर पहले dust cap लगी हुई थी उसे मैं वहाँ पर लगा रहा हूँ सारा केरोसिन जो है, और साथ ही साथ उसको मैं धीरे धीरे करके दोस्तों उतारता भी जा रहा हूँ वहाँ से। केरोसिन ऑयल से क्या होता है ना कि ये नरम पड़ना शुरू हो जाता है, जो गम होता है जो लगा हुआ आता है तो वो नरम होना शुरू हो जाता है, तो वो थोड़ा ईजिली उतरता है। उसके बाद देखिए चाकू लेकर मैंने चाकू से भी उसे थोड़ा बहुत खुरचा है। उसके बाद में एक ब्रश की मदद लेकर एक केरोसिन ऑयल को ही ब्रश से मैंने पूरा उसमें लगा दिया, अच्छे तरीके से लगा दिया, ताकि जो थोड़ा प्रोसेस में जो काम टाइम लग रहा है जो सा वो टाइम और कम हो जाएगा जब उस पर केरोसिन जो सा है वो सही से लग जाएगा दोस्तों। तो ऐसे ही इसे सारा साफ़ कर लिया है, देखिए अभी चल रहा है प्रोग्राम जैसे। तो कपड़े के साथ इसे एक बार पहले हटा देंगे हम इसे केरोसिन को कि देखने के लिए कि कितना रह रहा है। उसके बाद में हम फिर से इसी तरीके से हम केरोसिन ऑयल लेकर ये इसमें मिट्टी के तेल में ब्रश से हम इसे लगाएंगे और ब्रश के साथ में ही ना इसे दोस्तों काफ़ी रगड़ भी लेंगे साथ में, और उसके बाद कपड़ा लेकर इसे साफ़ कर देंगे अच्छे से कि जो बचा बुचा थोड़ा बहुत होगा वो हमारा सारा इसमें से हट जाएगा दोस्तों। जैसा कि आप अभी देख रहे थे कि कपड़े से मैंने उसे कवर कर दिया था, अभी मैंने इसमें कवर करके कपड़ा रख दिया है इसके ऊपर, और जो dust cap है उसे भी इसी तरीके से साफ़ कर रहे हैं पूरा केरोसिन ऑयल लगाकर चाकू की मदद से मैं उसे पूरा साफ़ कर दूंगा कि जो उबड़ खुबड़ रो हो रखा था, जो गम पहले से लगा हुआ था उसमें, वो सारा जो सा गम है ना दोस्तों वो हट जाएगा ऐसे। तो कपड़े से अभी उसको साफ़ करके एक बार देख लेंगे कि हाँ वो कैसे प्रॉपरली हट गया है कि नहीं हटा। अगर ना हटा हो तो उसे हम दोबारा से करेंगे। तो अभी जो सा हमारा प्रोसेस है वो है dust cap को लगाने का। तो dust cap को लगाने के लिए दोस्तों टेप की मदद से मैंने dust cap के पीछे से उसे टेप लगाकर इस तरीके से कर दिया कि मैं उसे इजीली पीछे से पकड़ सकूं और सीधे का सीधा जो सा है वो मैं उसे प्लेस कर सकूं उसकी जगह पर। तो पेन से मैंने पहले मार्क कर लिया था, तो अभी आप देख रहे हैं जिस तरीके से कि वो ग्लू लगाने के बाद उसे मैंने लगा दिया है। बाकी कुछ कई कई जगह पे ग्लू बच रह रही थी जो सी, उसे फिर मैंने बाद में पेचकस की मदद से उसे दोबारा वहाँ पर ग्लू लगा दिया है और इस तरीके से उसे कोनों से सारी तरफ से चिपका दिया है। अभी ये जो थोड़ा सा गंदगी अगर आपको दिख रही होगी इसमें साइडों में, तो उससे कोई टेंशन वाली बात नहीं होती। जब ये सूख जाती है ना दोस्तों तो वो रबड़ बन जाती है, तो उसे ईजिली हम हाथ से रगड़ेंगे तो वो सब उतर जाता है वहाँ से।
दोस्तों ये आप देख सकते हो अभी अब ये सूख चुका है प्रॉपरली। तो ये सूखने के बाद में आप देख लें कि किस टाइप से लगेगा ये। इवन पता तक नहीं लग सकता किसी को कि आपने इसे चेंज किया है या फिर आपने दोबारा इसे दोबारा से लगाया हुआ है। आप तो दोस्तों ये था तरीका इसे dust cap को चेंज करने का। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी होगी या कुछ यूज़फुल लगा होगा मेरा बताना आपको, तो कृपया करके लाइक ज़रूर कर देना। और अगर कुछ प्रॉब्लम लगी हो इस वीडियो के अंदर या कुछ ना समझ आए या मैं नहीं आपसे समझा नहीं पाया मैं आपको, तो आप मुझे कमेंट्स में बता भी देना यार कि आपकी ये कमी है, आपने ये चीज़ गलत करी है या जो भी मतलब इस टाइप से, वो भी आप मुझे बता देना। और बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कर देना दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अगर आपने तो सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को। इस तरीके से दोस्तों अगर आप कोई भी हाई एंड स्पीकर यूज़ कर रहे हो तो ये लगा लीजिए कि अगर आप dust cap को लगवाने के लिए भी किसी भी सर्विस सेंटर में जाते हो या एक अच्छी किसी भी डीलर के पास जाते हो तो कम से कम भी जो सा है वो जो चार्जेस है वो जहाँ तक मेरे लगता है कि पाँच सौ रुपये तो वो आपसे कम से कम ले लेगा। और वही पाँच सौ वाला काम जो सा है ना आप घर पर खुद भी कर सकते हो सिर्फ पचास रुपये में लगाकर। थोड़ा सा चाहिए क्या, केरोसिन ऑयल चाहिए, दस बीस रुपये में वो मिल जाएगा आपको। बाकी का बॉनफिक्स वगैरह चाहिए, बीस रुपये की ट्यूब आपको वो मिल जाएगी। कपड़ा चाहिए, कुछ टूल चाहिए, वो हमारे घर में वेस्ट पड़ा ही होता है। तो टोटली तकरीबन तकरीबन पचास रुपये में आप पाँच सौ वाला काम खुद घर पर बैठकर भी कर सकते हो। तो चलिए फिर अभी तो मैं चलता हूँ, बाकी आप खुश रहें, आबाद रहें, यहाँ रहें या गाज़ियाबाद रहें। और मौसम का तो साला समझ से ही बाहर हो रहा है, तब भी आप चलिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें। तो फिर मिलूंगा मैं आपसे किसी नई वीडियो के साथ में। अभी के लिए अलविदा चाहूँगा आपसे दोस्तों, जय हिंद।
सब्सक्राइब करें audio guruji चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सकें।